दो दिन बाद रक्षा बंधन का त्योहार आने वाला था वो गरीब रानो चड़िया एक गहास की टूटी फूटी जहपडी में रहती उसके दो बच्चे थे कुक्कू और गुडिया कबूतर चाचा जी मेरे घर की छट पूरी गल गई है इन दिनों बारिस भी जो रोखी है तो क्या आप मेरे जहपडी की छट बदल दोगे हैं हाँ रानो बना दूँगा हमारा तो काम ही है छट बनाना मैं कल से ही कान शुरू कर दूँगा एडवांस में थोड़े पैसे दे द हाँ लिये थे मगर समय समय की बात होती है तुमने गर्मियों में छट बनवाई थी और अब मौसम बरसात का है देड़ हजार से एक रुपिया भी कम नहीं लोंगा मैं जा रहा हूं मर्जी हो तो बुना लेना ऐसे बोलते हुए चाचा कबूतर वहां से चला जाता है रानो पैसे संभाल कर रख देती है अपनी मा को परेसान देख कुकू अपनी गुल्लक फोड़ता है ममा आप ये पैसे भी संभाल के रख ले नई छट बनवाने में काम आएंगे अरे वा मेरा अच्छा बेटा तेरे होते हुए मुझे कोई परेसानी नहीं होगी ऐसे बोलते गुडिया अपनी दो सहिलियों के साथ बैठी नदी पर बाते कर रही थी मुन्नी दो दिन बाद रक्षा बंदन है तूने क्या-क्या तैयारी की है कोई ही मैंने पीले रंग का सूट बनवाया है और महन्दी लगवाने के लिए गोरी आंटी को बोल दिया है दोस्तों मैं भ रुपे लेती है गुडिया क्या तुम नहीं चलोगी महन्दी लगवाने के सोक तो मुझे भी है मैं भी कल तुम दोनों के साथ चलूंगी इस तरह से गुडिया भी बहुत खुस हो रही थी एक दिन बीत जाता है साम का समय था मम्मा चुडिया चूले पर खाना बना रही थ कुडिया को उपहार भी देना है ऐसे मेरे कुछ पैसे तो कल ही खर्च हो जाएंगे मम्मा चुडिया ऐसे खाना बनाते हुए हिसाब लगा रही थी और चिंता में थी तभी गुडिया उसके पास आ जाती है मम्मा मुझे सो रुपे दे दो सो रुपे किस लिए दे दू रहेली आज मेहदी लगवाएंगी तो मुझे भी मेहदी लगवानी है गुडिया घर में पैसों के बहुत तंगी है और आपको फाल्तू के खर्चे करने है तक्षा बंदन बिना मेहदी के भी मनाया जा सकता है अब जाओ यहां से रानोच्डिया गुस्से में यह बोलती है और गुडिया रोते हुए बहां से चली जाती है ये सब कुकु देख रहा था मम्मा मैं जानता हूँ आपने गुडिया को पैसे किसलिये नहीं दिये लेकिन मैं गुडिया का भाई हो उसे ऐसे रोने नहीं दूँगा सब बहने रक्षा बंधन वाले दिन खुस रहती है मैं मुझे थोड़े पैसे उधार दे देंगे अरो औरो औरो पिद्दी सा लड़का है मुझे से उधार लेगा जाजा मम्मा की कहानी सुनके सोजा आया बड़ा उधार लेने कालू अंकल जी मैंने कहाना मुझे पैसों की सक्त जरूरत है बदले में आप मुझसे कोई काम करवा सकते जैसे कि मैं आपके बाग के सारे फल बेच दूँगा बात तो सही है बच्चे से फल भी पक्षी खुश होकर खरी देंगे ठीक है कल दस बजे आ जाना मैं पैसे दे देता हूँ कालू कवा कुकु को पैसे दे देता है रास्ते में कुकु गुडिया के लिए फ्रोक और मिठाई खरीता है और घर जाकर बोलता है गुडिया मेरी बहन जेलो सो रुपे और गोरी आंटी से सुन्दर सी महनी लगवाने जाओ कुकु भाई आप तो बहुत अच्छे हो मैं अभी जाती हूँ गुडिया का चहरा खुशी से खिलूटता है और वो महनी लगवाने चली जाती है कुकु अपना लाया हुआ सामान छपा देता है रात गुजर गई थी सभी बहने अपने भाई को राखी बांती है गुडिया बहन लो जल्दी से नई फ्रोक पहन लो और राखी बांद कर अपना गिफ्ट लेना भाई आपने मेरे लिए कब खरीदा बहुत अच्छा है मैं अभी पहन कर आती हूँ फिर गुडिया फ्रोक पहन कर आती है और कुकु को राखी बांती है कुकु भी उसे उपहार देता दोनों भाई बहन खुसी खुसी रक्षा बंधन का तिवहार मनाते कुकु बेटे आपने तो अपनी गुल्लग फोड दी थी और सारे पैसे भी मुझे दे दिये फिर ये सब आपने कहां से खरीदा मम्मा मैंने अपनी बहन की खुसी के लिए पैसों का इंतजम कालू अंकल से किया था अब मैं जा रहा हूँ उनके सारे फल बेचने बहुत खुब मेरे बच्चे गुडिया तुम बहुत खुस नसीब हो जो कुकु जैसा भाई मिला है फिर मम्मा चड़िया कुकु के साथ वह साम होने तक कौलु कववे के खुब फल बेचते दोनों को काम करते देख कालू कववे भी खुश होता और वाउस सारे फल बेच दिये बहुत मालिक जी ये लो आपकी कमाई के पूरे पैसे कालू कवा चडिया से पैसे ले लेता है और थोड़े पैसे चडिया को देते हुए बोलता है चडिया बहन आपका बेटा बहुत होनहार है ये पैसे मैं आपको अपनी खुशी से दे रहा हूँ अगर तुम ऐसे ही मेरे बाप के फल बेच दिया करोगी तो तुमें हर रोज पैसे दूँगा ये बात सुन दोनों मा बेता तो बहुत खुस होते हैं वो उन पैसों से घर की नई छत भी बनवा लेते हैं और अब रानो चड़िया को काम के भी कोई चिंता नहीं थी वो खुसी खुसी रहते हैं आपका धन्यवाद गोरी कवी के दो बेटे थे बड़े बेटे का नाम जग्गू था और छोटे बेटे का नाम बग्गू कवा अब जग्गू अपनी पढ़ाई खतम करने के बाद अच्छी खासी नोकरी करता एक दिन रानो चडिया उनके घर आती है बोलो रानो चडिया अब क्या काम पढ़ गया गोरी बहन कालू बता रहा था आप जग्गू के लिए रिस्ता देख रही हो मेरी नजर में एक बहुत संदर कवी है जग्गू बेटे के लिए एकदम सही रहेगी मेरा जग्गू महिन के 35,000 रुपे कमाता है लड़की वाले दहेज में क्या क्या देंगे गोरी वो जैदा अमीर तो नहीं है लेकिन घर का सारा सामान देंगे और बरात की अच्छी खातिवदारी भी करेंगे क्योंकि लड़की पक्षी वाले बहुत ससील और गुनवान हैं इतने से क्या होगा ह हमें कम से कम दहेज में एक फॉर्चूनर चाहिए अगर वो हामी भरते हैं तो मैं साधी के लिए तयार हूँ नहीं नहीं गोरी बहन वो इतनी महंगी गाड़ी नहीं देंगे तो तू यहां क्या कर रही है मेरा जग्गु कोई अट्टा पत्ता नहीं है नोकरी करता है सरकार नोकरी मैं तो बस इसलिए आई थी कालू बोल रहा था उन्हें घर के लिए अच्छी बहु चाहिए ना कि दहेज अब पता चल गया तो जा यहां से गोरी जब से जग्गु की नोकरी लगी है तुम्हें बड़ा घमंडा गया है किसी से सीधे मू बात तक नहीं करती ऐसे ब पक्का हो गया बधाई हो गोरी बधाई हो यह तो बड़ी खुसकबरी है मैं जरूर मिठाई खाऊंगा लो चडिया तुम भी मिठाई लो अभी तो घर में ऐसे डब्बे दस रखे हैं लड़की पक्षी वालों ने ही भेजे हैं वो बहुत अमीर है किसी बात के कोई कमी नह जरूर खाऊंगा हां हां कबूतर जरूर जाना तोने मेरे जगू के साधी जैसी आज तक कोई साधी नहीं देखी होगी इस तरह से गोरी कवी बड़े सोख से मिठाई बाटती फिरती बगू कवा एक कवी के साथ बाते कर रहा था तब रानो चडिया उसे देख लेती है मेरा वादा है आप से आप कभी दुबारा ऐसी बाते ना करना मैं भी तुम्हारे बिना किसी और से साधी नहीं करूंगी चाहें मर क्यों न जाओं मरें तुम्हारे दुसमन हम दोनों साधी करेंगे मैं घर में मम्मी पापा से बात करूंगा उन दोनों की ऐसी बाते सुनकर चड़िया उनके पास आती है और बोलती है बग्गु बेटे यह सही नहीं है बच्चों को अपने माता पिता के बिना कोई फैसला नहीं लेना चाहिए अभी के अभी आप एक दूसरे को भूल जाओ नहीं चड़िया आंटी हम एक दूसरे को नहीं भूल सकते बग्गु बेट से बहुत प्यार करती हूं आप हमें अलग ना करें बलकि गोरी आंटी से आप भी बात करें चड़िया तो उन दोनों की ऐसी बाते सुनकर चपचाप लोट जाती है उसी साम बग्गु घर में सब कुछ बता देता है ममा मैं उसी से साधी करूंगा चाहे आप माने या ना मा नहीं है उसकी मां बहुत गरीब है वो भाया जितना दहेश तो नहीं दे पाएंगी बस बस तो यह साधी नहीं होगी मैं ऐसी गरीब और चंट लड़की को जानती हूं मैं तेरी साधी किसी अमीर घर में करवा दूंगी बिल्कुल जगु के जैसे अब ना बोलना बगु साधी हो जाती है सीतल कवी दहेज में ऐसी कूलर पंखा बहुत सारा सामान लाती जिसे देखकर गोरी कवी तो फूली ना समाती और दूसरी तरस बगु ने भी चंदा कवी से मंदिर में साधी कर ली थी मेरी नाक कटा दी सब के सामने अब यहां क्यों आया है इस लड़की क बहु बहु होगी तुमारी मेरे लिए तो इस घर में नौकरानी जैसी होगी फिर वो दोनों घर में रहने लगते हैawan चंदा बहु घर का सारा काम करती खाना बनाती जैडू लगाती नाक काम करने के बाद भी गोरी को तो बस सीतल बहु ही अच्छी लगती मा जी आपने मेरे कमरे से कूलर क्यों हटवा दिया वो कूलर मेरी सीतल बहु के माईके से आया था इसलिए हटवा दिया जब अपने घर से कूलर लाएगी तो लगवा देंगे आई बड़ी कूलर की हवा खाने ऐसे गोरी कवी भरी गर्मी में कूलर को भी ले जाती है और चंदा कवी को गर्मी में रहना पड़ता वो फिर भी किसी से कुछ नहीं कहती चुप चाप अपना काम करती और ऐसे ही समय गुजरता गया कुछ दिनों के लिए चंदा कवी अपने माय के चली गई थी सीतल सीतल बहू खाना बना दे उसके बाद घर का काम भी करना है माजी उस गवार चंदा को बोलो वो ही बनाएगी खाना मुझसे नहीं आता बहू वो गवार चंदा अपने माय के गई है तो अब घर का काम तुमें ही करना होगा जल्दी जल्दी से कर लो नहीं माजी मैंने कभ मैं वही खाऊंगी गोरी तो चुपचाप वहां से चली जाती है और घर के सारे काम खुद करने लगती है तब ही उनके घर चड़िया आती है अरे गोरी बहन आप बरतन साफ क्यों कर रही हो जबकि घर में दोदोब हुए है गोरी कवी चड़िया की इस बात का कोई जवाब न नहीं है क्या वो घर का काम नहीं करती चड़िया ने इतना बोला ही था तब इस सीतल उसके पास आजाती है अभी तक बरतन साफ नहीं हुए मुझे भूक लगी है जल्दी से मेरे लिए पास्ता बना दो और तुम ही देखो मेरे कमरे में कितनी गंदगी है उसे जल्दी से सा आफ करो मुझे मुझे गंद की जर्राबी पसंद नहीं है गोरी तो यह आपकी अमीर बहु जो तमसे नौकरों की तरह जो तुम पर नौकरों की तरह हुकम चलाती है गोरी कवी तो खामोस रहती है और अगले दिन गोरी कवी को तेज बुखारा गया था सीतल बेटा आज मैं पथले से खिचडी बना दे खिचडी मुझे नहीं पता खिचडी कैसे बनाते हैं और मुझे बनानी भी नहीं मैं अपने लिए बाहर का खाना ओडर कर देती हूं आप अपना खुद ही देख लो गोरी कवी को आज रोना आ रहा था कालू यह कैसी बहु है जो मेरा अपनी पत्नी चंदा को लाता है चंदा कवी तो आते ही उसके लिए खिचड़ी बनाती है और गोरी की खूब सेवा करती है गोरी तो उसे देकर बहुत खुश थी माजी आपकी तब या तब कैसी है चंदा बेटी अब तू आ गई है तो जल्दी ही ठीक हो जाऊंगी फिर चं से गलती हो गई जो इतने दिनों तक तेरी बहु के साथ बुरा वेवार किया लेकिन अब मैं अपनी बहु में कोई फरक नहीं करूंगी दोनों बहु मेरे लिए एक समान होंगी उस दिन के बाद गोरी अपनी चंदा बहु के साथ हसी खुसी रहती उसे कभी गरीब होने का एहसास नहीं दिलाती आपका धन्यवाद कभूतर भाई गर्मी गर्मी जी करता है अभी तेज बारिस शुरू हो जाए आज बहुत गर्मी है चारो तरफ आग बरस रही है चुडिया वहन मुझे नहीं लगता आज बारिस होगी अगर आपको जैदा गर्मी लग रही है तो पता चला तेज गर्मी के कारण उसके तीनों अंडे खराब होगे क्या ऐसी बात है फिर तो मैं भी बारिस की प्राथना करता हूं क्योंकि मेरी पतनी लूसी ने भी कले कंडा दिया है ऐसे बोल कर कभूतर भी बारिस की मांग करता है लेकिन गर्मी के मौसम में कोई घर में तो एसी लगा हुआ था वो तो मजे से अपनी एसी के ठंडे घर में रहते थे गोरी एक बार बाहर जाकर देखें गरम थपड़ से लगते हैं अपना घर कितना ठंडा है गर्मी का जराबी एहसास नहीं होता तब ही तो तब ही तो मैंने ये एसी लगवाया ताकि गर गर्मी में न मरना पड़े गोरी चुड़िया कबूतर तो गर्मी से घबराए हुए थे वो बरसात की मांग कर रहे थे आपको क्या लगता है बारिस होगी कोई बारिस नहीं होगी बिल्कुल भी नहीं होगी और मरें ये चुड़िया कबूतर हमें क्या लेना इधर लूसी क अंडे पर हलकी सी दरार आ गई थी वो पती पतनी तो बहुत घबरा जाते हैं और भागते हुए अपने अंडे को बुल बुल के पास ले जाते हैं बुल बुल जी पहले हमारा अंडा देखें इस पर दरार क्यों आ गई है अभी तो अंडे फूटने का समय भी नहीं हुआ कबुतर पती पतनी अंडा लेकर अपने घर लोटाते हैं लेकिन वो उदास बैठे थे तभी रानो चडिया उनके घर आती है लूसी बहन मुझे हरियाली ने बताया आपके अंडे पे दरारागी है अब अंडा कैसा है वो ठीक तो है ना चडिया बहन अंडा सुरक्षित है म आप दोनों अंडा लेकर कवो के घर चले जाएं रानो बहन क्या वो नकचड़ी गोरी हमें अपने घर में अंडा रखने देगी कबूतर जी मैं प्राथना करूंगी उस गोरी से आखिर हमारे बच्चे की जिंदगी का सवाल है गोरी कालू को मना लूंगी आप चले जल्द मेरे माई के वाले या आपके रिस्तेदार कालू भाग कर दरवाजा खोलता है और वो दोनों तुरंत ही घर के अंदर आ जाते हैं क्या हुआ मोटे कबूतर तू अपनी पतनी और अंडे के साथ मेरे घर में क्या कर रहा है गोरी बहन जो कहना है वो कहलो चाहे गंदी आखो या फिर मोटा आज में तुमसे कुछ नहीं कहूंगा बात क्या है सीधे सीधे बताओ यू गोल मोल न घुमाओ फिर कबूतर अपनी सारी परिशानी गोरी को बता देता है और हाथ जोड कर प्राथना करता है प्लीज गोरी कवी लड़ाई मेरे और तुम्हारे बीच होती है हमारे अंडे का क्या कसूर? अपना गुस्सा इस पर ना निकालना, वरना ये मर जाएगा दोनों तो हाथ जोड कर उसे लगातार विंती कर रहे थे गोरी मना नहीं कर पाती ठीक है तुम दोनों इतना बोल रहे हो तो मान जाती हूँ लेकिन गोरी फ्री में किसी की मदद नहीं करती हाँ, मैं जानता हूँ, तुम चिंता मत करो जब तक हमारा अंदा तुमारे घर में रहेगा मैं तुमको भौजन लाकर देता रहूँगा फिर कभूतर भाग कर अपने घर से भौजन लाता है और कवो को दे देता है कालू गोरी तो बहुत खुस थे गोरी जी ये बिजनिस बहुत अच्छा है गर्मी में घर बैठे बैठे भोजन मिल रहा है तभी तो मैंने कबूतर को मना नहीं किया अब मजे से दाना खाओ कबूतर भाईया क्या गोरी मान गई आपके अंडे को घर में रख तो लिया हाँ चडिया बहन मान तो गई मगर मुझे उनको दाना देना होगा कबूतर भाई कोई बात नहीं कालू गोरी बिना कुछ लिए कभी किसी की मदद नहीं करते खेर छोड़े थोड़े दिनों की ही तो बात है जब अंडा फूट जाएगा तो बच्चा लेकर अपने घर आ जाना चडिया ऐसे बोल कर अपने घर चली जाती है ऐसे ही कुछ दिन बीट जाते है और कालू गोरी तो मजे से कबूतर का लाया हुआ दाना खाते वो बहुत खुश थे लेकिन अब कबूतर के अंडे फूटने का समय आ गया था गोरी कालू मेरे अंडे का जरा दिहान रखना वो किसी भी समय तूट सकता है जैसे ही बच्चा बाहिर आये मुझे खबर कर देना ऐसे कवो को दाना दे कर कबूतर घर से बहर चला जाता है और गोरी के सामने वाले पेल्ड पर ही बैठ जाता है लेकिन कवे तो उदास बैठे थे गोरी अगर कबूतर का अंडा फूट गया तो वो बच्चा लेकर यहां से चला जाएगा फिर हमें भोजन कौन ला कर देगा कालो यही बात तो मैं सोच रही हूँ हमें कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे ये अंडा फूटे ही न और कबूतर हमें दाना ही खलाता रहे गोरी एक उपाई है हम कबूतर का अंडा पत्थर से बदल देते हैं ना तो पत्थर तूटेगा और ना कभी बच्चा निकलेगा और ना ही कबूतर हमें दाना देना बंद करेगा चलो तो पहाडियों में मैंने वहाँ अंडे जैसे पत्थर देखे हैं वहाँ एक सफेद पत्थर भी है हम उसी को लेकर आते हैं और इस कबूतर के अंडे को वहीं फैकाते हैं हमें क्या लेना इससे फिर कालू कवा अंडे को अपने पंक में छपा लेता है और दोनों पीछे वाले खिड़की से भाग जाते हैं पहाडियों में बहुत सारे अंडे जैसे पत्थर पड़े थे वो एक पत्थर उठा लेते हैं और कबूतर का अंडा वहीं छोड़ देते हैं और छपते छपाते अपने घर आ जाते हैं कालू गोरी अंडे में कोई हलचल हुई थी क्या? नहीं कबूतर अभी अंडे में कोई हलचल नहीं हुई जब तूटेगा तो दरार पड़ेंगी तो मैं तुम दोनों को खबर कर दूँगी अब जाओ यहां से बात सिर्फ अंडे रखने की हुई है ऐसे कबूतर पती पतनी वहां से लोट जाते हैं और अपने अंडे को सभा साम देखने आते मगर अंडा तो जैसे के तैसा था क्योंकि वो तो एक पत्थर था वो कभी नहीं तूटता चड़िया बहें आपके अंडे से तब बहुत संदर बेटी हुई है पता नहीं हमारे अंडे से बच्चा कबू निकलेगा क्या कहा लूसी बहें अभी तक आपका अंडा तूटा नहीं अब तो काफी दिन होगे आप एक बार अंडा बुल बुल वेद को दिखा ले कोई गडबड तो नहीं है हाँ आप ठीक कहती हो मैं अभी जाकर कबूतर जी से बोलती हूँ फिर लूसी कबूतरी अपने पती से बात करती है और दोनों अंडा लेने कवो के घर चले जाते हैं कालू गोरी हमें हमारा अंडा दे दो हम उसे बुल बुल वेद के पास ले जा रहे हैं कबूतर भाई आपका अंडा एकदम स्वस्थ है बाहर गर्मी है रास्ते में कुछ हो गया तो हाँ कबूतर जी गोरी एकदम ठीक के रही है आप जाएं बुल बुल वेद को यहीं बुला कर लाएं फिर कबूतर बुल बुल वेद को बलाने चला जाता है कालू गोरी तो ड़के मारे पसीने-पसीने हो गई थे बुल बुल घर आ जाती है, कबूतर मैं एक डॉक्टर हूँ, मेरा कीमती समय मजाक करने के लिए नहीं है, ये कोई अंडा नहीं, बलकि ये पत्तर है, जिसे आप चेक कराने मुझे यहां लाए हो, क्या कहा, ये पत्तर है, फिर हमारा अंडा कहा है, कालू गोरी, सच सच मेरे अंडे को मरने के लिए छोड़ दिया, तुम बहुत बुरे पक्षी हो, लोसी जी अभी इने छोड़े, चले पहाडियों में, हम अपना अंडा ढूडते हैं, फिर लोसी कबूतर भागते भागते पहाडियों में जाते हैं, और अपना अंडा ढूडते हैं, वो सब से एक बूढ़ा उल्लू उन्हें काफी देर से देख रहा था क्या आप दोनों यहां अपना बच्चा ढूढने आये हो हाँ बूढ़े उल्लू जी कुछ दिन पहले एक दुष्ट कववा हमारा अंडाया छोड़ गया था यह है वो बच्चा जिसे मैं कुछ दिन पहले अपने घर लाया था यह तुम्हारा ही होगा बूढ़े उल्लू काका आपका बहुत बहुत सुक्रिया जो आपने हमारे बच्चे को अपने घर में रखा और इसकी जान बचाई हम आपका यह एहसान कभी नहीं भूलेंगे ऐसे दोनों माता पिता अपने बच्चे को सीने से लगा लेते हैं और खुसी खुसी अपने जंगल लोट जाते हैं